हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बहुत ही स्वादिष्ट, हल्की फुल्की और समय अगर नहीं है आपके पास तो ये डोसा बना के आप खा सकते हैं। ये डोसा बनाना बहुत ही आसान है। अक्सर आप रेस्टोरेंट वगैरह में जाते होंगे तो एक बहुत ही कुरकुरी और जाली वाली डोसे आपको दिखाई देते होंगे या आप यदि खाना चाहते हैं तो मंगवाते होंगे। तो इसी डोसे की रेसिपी आज मैं शेयर कर रही हूँ। चटनी दो तरह की है। यहाँ पर मैं कुछ वेजिटेबल ज़्यादा नहीं, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने मैदा लिया है, सूजी लिया है और चावल का आटा लिया है। साथ में प्याज, गाजर घिस लिया है, प्याज को छोटे छोटे काट लिए हैं, अदरक है, करी पत्ता और धनिया पत्ता। इसके अलावा अगर आप कोई और सब्जी डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। तो चलिए पहले इसको हम मिक्स कर लेंगे, साथ में बातें करते रहेंगे। मैं यहाँ पे सूजी डाल रही हूँ। सूजी मैंने जितना डाला है ना उससे थोड़ा सा ज़्यादा, बस जैसे एक चम्मच हमने अगर सूजी डाला तो डेढ़ चम्मच चावल का आटा, साथ में दो से तीन चम्मच आप मैदा भी डाल दें। ये सीक्रेट रे, रेसिपी है। इसके अंदर अगर आप मैदा डाल देंगे तो बहुत अच्छे से इसका डोसा बनता है। नमक स्वादानुसार, बहुत ज़्यादा नमक इसके अंदर नहीं पड़ेगा। मैंने जीरा डाला है यहाँ पर, साबुत जीरा। अगर रोस्टेड हो तो आप रोस्टेड भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर, बस स्वाद के लिए। और इसको हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे सब्जियाँ। तो जैसे कि मैंने गाजर को यहाँ पे एकदम पतली वाली महीन वाली घिस ली है और एकदम महीन महीन घिसेंगे तभी ये अच्छे से इसके अंदर घुल पाएगा। अगर आपके पास घिसने वाला नहीं हो या इतना पतला नहीं घिस सकते हो तो आप सिर्फ प्याज डाल के इसको बना लें। अदरक, करी पत्ता और हरी धनिया, फ्रेश हरी धनिया डाला और दो प्याज काटे थे, इसमें से मैंने थोड़ा सा बचा लिया है, बाद में आपको दिखाऊंगी क्या क्या करना है इसका। और इन सभी सब चीज़ों को सूखा सूखा पहले मिक्स कर लें और फिर इसके अंदर पानी डालें। तो ये जो डोसा बनता है, ये जाली वाला डोसा, इसको बहुत ही पतला बनाया जाता है, बिल्कुल पापड़ की तरह। तो इसको घोलने के लिए हमें काफ़ी सारा पानी चाहिए। जब हम चावल का आटा डालते हैं या चावल अगर आप पीस के डालते हैं तो आप देखेंगे कि उसके अंदर जब आप पानी डालते हैं, थोड़ी देर छोड़ देंगे तो नीचे की तरह जम जम जाता है। तो इसीलिए इसमें पानी थोड़ा ज़्यादा पड़ेगा। जैसे जैसे कम होता जाए आप उसमें पानी डालते जाइए और बनाते जाइए। तो पहले तो मैंने इतना पानी डाल के इसको थोड़ी देर के लिए रख दूंगी, जिससे कि ये थोड़ा सेट हो जाएगा। उसके बाद फिर आगे करेंगे। इसको ढक के पाँच से सात मिनट के लिए आप रख दीजिए। पाँच सात मिनट से ज़्यादा भी रख सकते हैं। चलिए यहाँ पे मैं चटनी बनाने जा रही हूँ। टमाटर दो लिए हैं, दो हरी मिर्च और थोड़ी सी लहसुन, और जो प्याज बचाया था वो प्याज। तो ये चटनी एकदम सिंपल है और बहुत टेस्टी है। आप इसको बना के कभी देखना, घर में बहुत अच्छी बनती है ये।
मैंने मिक्सी ग्राइंड जार में मैंने इसको डाल दिया है, नमक डाल दिया है, पानी थोड़ा सा डाल दिया है, लहसुन, हरी मिर्च, टमाटर। तो ये सारी चीज़ें डाल के पहले मैं इसको पीस लूँगी। और इसमें अभी धनिया पत्ता नहीं डाला है, अगर आप चाहें तो इसमें धनिया पत्ता भी डाल के इसको बना सकते हैं। इसको ऐसे ही बना लीजिए, इसको और कुछ नहीं करना, ये बहुत स्वादिष्ट लगेगा। वैसे भी अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा तड़का भी लगा सकते हैं। चलिए, तो ये तो पिस गया बिल्कुल ही, जैसे आप मसाला पीसते हैं उस टाइप से बन गया। और ये आप खा के देखेंगे तो ये बिल्कुल ही मसाला नहीं लगेगा, बहुत टेस्टी लगेगा। अब इसको मैं बता रही हूँ कि आप इसमें आप धनिया पत्ता भी डाल के बना सकते हैं। अगर हरी धनिया है आपके पास या पुदीना है तो वो भी डाल दीजिए, तो एक अलग तरह की चटनी आपकी बन के तैयार हो जाएगी। तो मैंने दो तरह से बता दिया आपको, आपको जो सा भी पसंद हो आप वो बना लीजिए और उसके बाद फिर खाइए। तो देखिए ये चटनी कुछ इस तरह की बनी और सिर्फ टमाटर वाली थोड़ी लाल बनी थी। अब इसको हम देख लेते हैं, पाँच सात मिनट हो चुका है। इसको थोड़ा सा हम चला के देखते हैं। देखिए थोड़ा गाढ़ा हो गया है, तो इसमें अभी हम और पानी डालेंगे जिससे कि वो पतला हो जाए। एकदम लेयर इसका पतला होना चाहिए। अब ये बहुत गाढ़ा है तो ऐसे गाढ़े का ये डोसा नहीं बन पाएगा। जो नॉर्मल डोसा है वो तो बन जाता है, पर जो ये डोसा बनाएंगे ये पतली वाली वो नहीं बन पाएगी। इसमें मैं बटर के साथ बना रही हूँ इसको। आप चाहे तो कोई कुकिंग ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तवे पे थोड़ा सा लगाया लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाइए। अगर बटर या ऑयल नहीं यूज़ करना है तो आप ऐसे भी सिंपल सा भी पानी को छींटा मार के और इसको बना सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से इसको डालना होता है पतला पतला। ये देखिए बिल्कुल ही पतला होना चाहिए आपका ये मिक्सचर, नहीं तो ये ऐसा नहीं बन पाएगा। देखिए इसमें जाली जाली हो गई ना, तो बस ऐसे ही आपको भी बनाना है। ये जाली वाला डोसा बहुत अच्छी बनती है, कुरकुरी बनती है, खाने में बहुत टेस्टी होती है। आप चाहें तो इसके साथ चटनी लें या बिना चटनी के भी खा सकते हैं। और ये देखिए थोड़ा सूख गया है, तो इसके ऊपर से मैंने हल्का सा कुकिंग ऑयल डाल दिया है जिससे कि नीचे से वो हो जाएगा। अब हमें इसे पलट देना है। साइड में आप देख लीजिएगा कि जैसे कि थोड़ा थोड़ा ये उठने लगेगा। ये तो नॉन स्टिक तवा है तो इसमें आराम से ये हो जाता है। अगर आप लोहे की तवा पे बनाते हैं तो वो और भी अच्छा बनेगा। बस थोड़ा सा साइड से आपका दिख, देखना पड़ेगा कि साइड से वो बिल्कुल ही जाली जाली सा जला हुआ थोड़ा सा और ये छोड़ देता है तवा को। तो उस तरीके से जब आपको दिखने लगे तो आप इसको पलट सकते हैं। देखिए नीचे से थोड़ा जला जला सा आपको दिख रहा है, तो यही इसका मतलब साइन है कि ये ऐसा ही होता है। सॉरी, थोड़ा तवा लग गया तो उसमें वो थोड़ा हल्का टूट गया। तो चलिए इसको बस ऐसे ही इसको कुरकुरा करके और फिर खा लेना है। दूसरी तरफ मत पलटना है, इसको नहीं पलटना है क्योंकि दूसरी तरफ पलटेंगे तो फिर ये सॉफ्ट हो जाएगा। इसको सिर्फ ऊपर ऊपर की तरफ से पलट के और इसको चटनी के साथ सर्व कीजिए। एक तो बन गया हमारा, अब मैं दूसरा बनाऊंगी। दूसरे के लिए भी मैंने यहाँ पे बटर से थोड़ा सा ग्रीसिंग कर दी है और बस उसमें मैं पानी मिलाती जा रही हूँ, थोड़ा पतला ही रख रही हूँ क्योंकि अगर पतला नहीं रहेगा तो ये नहीं बन पाएगा। तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको थोड़ा पास में ले जाके और उसको ऐसे डाल देना है। ये बहुत अच्छा बनता है और टेस्टी भी लगता है, तो इसको ज़रूर बना के खाने खाइएगा आप लोग। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। अच्छा लगे, ज़्यादा अच्छा लगे तो शेयर करके और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा इसको। Pinky's kitchen पर बने रहने के लिए Pinky's kitchen को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, फॉलो कीजिए और इसमें कोई भी पैसा नहीं लगता है। बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दीजिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन जाएगा कि मैंने अगली रेसिपी कौन सी बनाई है। तो ये दूसरा वाला भी अब तकरीबन तैयार हो चुका है, इसको अब हम पलट देंगे और बस हमारी नाश्ते की थाली तैयार है। मैंने जितनी भी वीडियोज है सबको मैंने आ, सेव किया हुआ है, तो आप उस वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। और देखिए कुछ इस तरीके से ये बन के तैयार हुआ है। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक आप लोग घर में रहिए, सुरक्षित।